हेलो एवरीवन, मैं राहुल सिंघई आप सभी का स्वागत करता हूं Step Up Academy पर, where you can learn today and lead tomorrow. तो आज के इस video में हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम फिजिकल फीचर्स का एक टॉपिक, एक फिजिकल फीचर islands के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, कि ये islands कहाँ पर हैं, इनकी लोकेशन क्या है, ये बने कैसे हैं और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक, तो आज के इस video की हम शुरुआत करते हैं पहले सारे physical features के नाम से कि सारे जो physical features हैं उनको कौन-कौन से ग्रुप्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहला आता है इसमें हिमालयन माउंटेन्स, दूसरा आता है नॉर्दर्न प्लेन्स, तीसरा इसमें आता है पेनिनसुलर प्लेट्यू, चौथा इसमें आता है इंडियन डेजर्ट, पांचवा द कोस्टल प्लेन्स और आखिरी है islands. तो आज के इस video में हम सिर्फ islands के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हम सभी जानते हैं कि भाई इनका एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस क्या है, ये हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूरिस्ट लोकेशन है, है ना। तो islands के बारे में हमें पढ़ना है तो India में दो ग्रुप ऑफ islands हैं। कौन-कौन से दो ग्रुप ऑफ islands हैं? एक लक्षद्वीप जो कि अरेबियन सी में है, इसकी लोकेशन हम देख सकते हैं कि अरेबियन सी यानी कि India का वेस्टर्न पार्ट जो है, साउथ वेस्ट में जो अरेबियन सी है वहां पर लक्षद्वीप बहुत छोटे-छोटे से islands का एक ग्रुप है। ठीक है, तो ये इसकी लोकेशन हमें इंडियन ओशन में याद रख, सॉरी अरेबियन सी में इसकी लोकेशन हमें याद रखनी है। ठीक, दूसरा आइलैंड ग्रुप है अंडमान एंड निकोबार जो कि बे ऑफ बंगाल में है। ठीक, इसकी भी लोकेशन हमें याद रखनी है कि अंडमान एंड निकोबार islands जो हैं ये बे ऑफ बंगाल में यानी कि India के साउथ ईस्ट में आते हैं। ठीक है, इन दोनों islands ग्रुप, आइलैंड ग्रुप्स के बारे में अपन को डिटेल में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं लक्षद्वीप से कि ये लक्षद्वीप islands कहां पर हैं, इनकी लोकेशन कहां पर है। तो हम ये देखते हैं कि केरला का जो कोस्ट है, केरला के कोस्ट को हम कहते हैं मलाबार कोस्ट। ठीक है, ये जो मलाबार कोस्ट है, इस मलाबार कोस्ट के पास में लक्षद्वीप islands हैं। अब ये जो लक्षद्वीप islands हैं ये हमेशा से लक्षद्वीप नहीं कहलाते हैं, इनको पहले अलग-अलग नाम से जाना जाता था, लक्काद्वीप, लक्काद्वीप, मिनिकॉय एंड एमिनद्वीप, है ना, ये अलग-अलग नाम से जाने जाते थे। बट 1973 में इन islands को रीनेम किया गया और इनको एक नया नाम दे दिया गया लक्षद्वीप islands. ठीक है, ये बहुत ही छोटे से islands हैं, है ना, बहुत ज्यादा इनका एरिया नहीं है, बहुत कम एरिया है, 32 स्क्वायर किलोमीटर्स। मतलब कि आप यदि एरिया की बात करें, मान लीजिए आप किसी एक स्क्वायर की बात करें, स्क्वायर किलोमीटर है तो हम तो स्क्वायर के हिसाब से चलेंगे। आप एक स्क्वायर बनाते हैं और यदि उसका एरिया आप एक साइड लेते हैं 5 किलोमीटर्स, तो वो एरिया जो है उसका कितना हो जाएगा, 25 किलोमीटर स्क्वायर। या फिर यदि आप इसी को पाँच किलोमीटर की जगह यदि छह किलोमीटर ले लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा? 36 किलोमीटर स्क्वायर। मतलब कि आप समझ सकते हैं कि यदि हम इसको एक सिंगल पीस ऑफ लैंड पर लेंगे तो ये 32 स्क्वायर किलोमीटर यदि एरिया है तो सिंगल पीस ऑफ लैंड पर ये पाँच किलोमीटर से ज्यादा और छह किलोमीटर से कम है, है ना। तो बहुत ज्यादा एरिया नहीं है। हम जानते हैं कि ये जो एरियाज हैं ये तो हमारे बड़े-बड़े शहरों में एक मोहल्ला कह सकते हैं, इतना एक मोहल्ले का एरिया होता है, है ना। तो ये जो एरियाज हैं, एरिया है इसका, ये बहुत छोटा है, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है फ्लोरा और फोना की, ठीक। और इस आइलैंड की जो कैपिटल है उसका नाम है कवरत्ती islands, ठीक है। क्या नाम है कैपिटल का? कवरत्ती आइलैंड। या कैपिटल की जगह हम कई बार एक टर्म यूज करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर, ठीक है। तो लक्षद्वीप आइलैंड की एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर या कैपिटल कहां पर है? कवरत्ती आइलैंड में, ठीक। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है फ्लोरा यानी कि प्लांट्स में एंड फ्लोरा फोना यानी कि एनिमल्स में, ठीक है। यहां पर एक बर्ड सेंचुरी भी है पिट्टी islands पर। पिट्टी आइलैंड जो है बहुत एक अनइनहेबिटेटेड आइलैंड है, मतलब यहाँ ह्यूमन बीइंग्स नहीं रहते हैं। ये आइलैंड पर्टिकुलरली बर्ड्स के लिए ही फेमस है और यहाँ पर एक सेंचुरी बना दी गई है बर्ड्स के लिए, पिट्टी आइलैंड बर्ड सेंचुरी। बहुत ही अच्छी जगह है घूमने के लिए। लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट चीज और क्या आती है इस आइलैंड के बारे में कि ये islands बने कैसे हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके बारे में भाई, कि ये islands जो है ना ये बहुत छोटे छोटे एनिमल्स के डेड बॉडीज और उन एनिमल्स से जो कैल्शियम कार्बोनेट का सीक्रेशन होता है उनसे बने हैं। इन एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? कोरल्स कहते हैं। तो ये किससे बने हैं? कोरल्स से बने हुए हैं, है ना। अब ये कोरल्स क्या होते हैं जरा हम इनको समझते हैं, है ना। हमारा क्वेश्चन क्या है अब? कोरल्स। देखिए भाई दिखते कैसे हैं ये, इस तरीके के होते हैं, बट ये क्या है? माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स हैं, है ना। माइक्रोस्कोपिक हैं, माइक्रोस्कोपिक हैं यानी कि हमें नॉर्मली ये अपनी ऐसे आंखों से नहीं दिखेंगे, आपको माइक्रोस्कोप का सहारा लेना पड़ेगा, तब इस तरीके के ये एनिमल्स हमें नजर आएंगे। और ये क्या करते हैं? ये कैल्शियम कार्बोनेट सीक्रेट करते हैं। क्या सीक्रेट करते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट, रिश्ता है, है ना। और ये कॉलोनीज में रहते हैं जनरली, मतलब बहुत सारे एनिमल्स बहुत सारे एक साथ रहेंगे। और किस तरीके के एरिया में रहते हैं ये? जहां पर गहराई ज्यादा ना हो, मतलब शैलो वाटर्स हो, साफ पानी हो यानी मड फ्री हो, और हल्का सा गुनगुना वार्म वाटर हो, है ना। ऐसे एरियाज में ये जो एनिमल्स हैं ये फ्लोरिश होते हैं। और धीरे धीरे क्या होता है, जब ये कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट सीक्रेट करते हैं और इनकी डेड बॉडीज वहां इकट्ठी होती चली जाती हैं, तो वहां पर रीफ्स बनने लगती हैं। क्या बनने लगती हैं वहां पर?
रीफ्स, इनके स्केलेटन से और कैल्शियम कार्बोनेट से, ठीक है, रीफ्स बनने लगती हैं और यही रीफ्स आगे चल के कई बार islands का रूप ले लेती हैं, ठीक है। तो अब हमें यह समझना है कि ये रीफ्स जो हैं ये कितने टाइप की होती हैं। तो reefs are of three types. कौन से तीन टाइप हैं? Barrier reef, fringing reef and atolls. अब ये क्या होते हैं ये देखिए, ये है फ्रिंजिंग रीफ, ठीक, एक आइलैंड है और उसकी फ्रिंजेस पर यानी कॉर्नर्स पर रीफ बन, ये जो, अ, कोरल पॉलिप्स हैं इन्होंने रीफ्स बना दी हैं, ये कहलाती हैं फ्रिंजिंग रीफ, फ्रिंजेस पर हैं, ठीक है। बैरियर रीफ आइलैंड से थोड़ा दूर है और उन्होंने एक बैरियर टाइप का बना दिया है, ठीक है, ये कहलाती हैं बैरियर रीफ्स। ऑस्ट्रेलिया की बैरियर रीफ्स काफी फेमस हैं, है ना। और ये होते हैं एटॉल्स, है ना, जो एक हॉर्स शू लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, जैसे हॉर्स शू होता है ना, उस तरीके का ये एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ये कहलाते हैं एटॉल्स, ठीक। तो ये जो एटॉल्स हैं ये हमारे लक्षद्वीप islands जो है ना, ये इन्हीं एटॉल्स के रूप में बने हुए हैं, ठीक है। तो लक्षद्वीप islands कोरल पॉलिप्स से बने हुए हैं, यानी कोरल ओरिजिन है इनका, और ये कौन से टाइप के रीफ फॉर्म करते हैं? एटॉल्स, ठीक। क्लियर है सभी को ये? अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट आइलैंड ग्रुप पर, अंडमान एंड निकोबार islands, ठीक है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट islands हैं हमारे लिए। जब तक जम्मू कश्मीर और लद्दाख का फॉर्मेशन नहीं हुआ था तब तक अंडमान एंड निकोबार India की सबसे बड़ी यूनियन टेरिटरी थी, ठीक है, लेकिन अब नहीं है, ठीक। तो ये बहुत बिग है साइज में as compare to Lakshadweep island, बहुत बड़ी साइज है इनकी, और न्यूमरस islands हैं, बहुत सारे islands हैं, more than four hundred, five, five hundred, more than five hundred islands हैं जो स्कैटर्ड हैं पूरे एरिया में, ठीक है। और ये जो इंपॉर्टेंस है इनकी कंट्री के लिए वो क्यों है? सेम जैसे कि हमने लक्षद्वीप के लिए पढ़ा था कि जब फ्लोरा और फोना की डाइवर्सिटी यहाँ पर है, और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि एक इक्वेटोरियल climate फेस करते हैं, और इस इक्वेटोरियल climate के होने के कारण वहाँ जो वेजिटेशन मिलता है वो भी इक्वेटोरियल टाइप का मिलता है, जैसे कि रबर, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट है हमारे लिए। इनकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस तो है ही, क्योंकि जब हम बे ऑफ बंगाल में देखते हैं तो जब आप अगली क्लासेस में आएँगे तो आपको पता चलेगा कि एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे हम कहते हैं नॉटिकल माइल्स। हम जब ओशन में ट्रैवल करते हैं या सी में ट्रैवल करते हैं तो वहाँ डिस्टेंस किलोमीटर्स में नहीं देखते, वहाँ नॉटिकल माइल्स में देखते हैं। और किसी भी कंट्री के कोस्ट लाइन से 12 नॉटिकल माइल्स तक उस कंट्री की टेरिटरी होती है, है ना। तो ऐसी ही स्ट्रेटेजीज जो होती है ना, जब ये हमारे कोस्ट, हमारे हम जानते हैं मेनलैंड से काफी दूर हैं ये, लेकिन वो हमारी टेरिटरी है और इस टेरिटरी के 12 नॉटिकल माइल्स के अंदर जितना एरिया है वो India का होगा, ठीक है, तो ये स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है फ्लोरा और फोना की, इक्वेटर के पास हैं तो इक्वेटोरियल climate फेस करते हैं, और थिक फॉरेस्ट है, बहुत ही थिक फॉरेस्ट है। अब इनका ओरिजिन कैसे है? जैसे हमने लक्षद्वीप को देखा कि लक्षद्वीप किस तरीके के आइलैंड है, कोरल ओरिजिन के। इनका जो ओरिजिन है ये वॉल्केनिक ओरिजिन है। ठीक, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को ये कहा जाता है कि these are the elevated portions of submarine mountains. ठीक है, मतलब कि वॉल्केनिक एरप्शंस हुए, कई सार, कई बार वॉल्केनिक एरप्शंस होते होते वो माउंटेन्स बन गए और फिर वो बाहर आ गए, सी के ऊपर आ गए, है ना, और islands के रूप में हमें दिखने लगे। तो इनका जो ओरिजिन है वो वॉल्केनिक ओरिजिन है, ऐसा कहा जाता है, ऐसा बिलीव किया जाता है कि Andaman and Nicobar islands are elevated portion of submarine mountains. और इस चीज को हम क्यों कहते हैं? क्योंकि India का इकलौता एक्टिव वॉल्केनो जो है वो इन्हीं अंडमान एंड निकोबार islands में एक आइलैंड है जिसका नाम है बैरन आइलैंड, और इस बैरन आइलैंड पर India का इकलौता एक्टिव वॉल्केनो मौजूद है। ठीक है, तो इस video में हमने जो जानकारी आपके साथ शेयर की ये आपको कैसी लगी ये हमें हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और आगे के वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। इन सारे कोर्सेज के वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। इस video को देखने के लिए thank you.